सुप्रमेश्र के लोगों आज हम पोईतरात्मा के बारे को सीखना चाहते हैं और आज मैं आपको पोईतरात्मा पाने के दो मुख्य तरीके बताना चाहता हूँ पोईतरात्मा कैसे पाएं दो मुख्य तरीके आपको मैं बताना चाहता हूँ पोईतरात्मा दो मुख्य तरीके कैसे पोहितरात्मा को हम लोग पाते हैं कैसे पोहितरात्मा को पात सकते हैं अगर आपको अभी तक पोहितरात्मा नहीं मिला तो पहली बात आप प्रभु येश्यु मसी पर विश्वास करके पिता परमेश्वर से पोहित्रात्मा मांगें तो आपको पोहित्रात्मा मिलेगा पहली बाद परवेश्व मसी परविश्वास करके आप पिता परमेश्व से पोहित्रात्मा मांगें तो आपको पोहित्रात्मा मिलेगा लुका के अंजील ग्यारा अधिहाई अर उसका 9 से लेकर 13 वचन तक हम लोग पढ़ते हैं लिखा है पर विशमसी कहते हैं और मैं तुम से कहता हूँ के मांगो तो तुमें दिया जाएगा ढूंडो तो तुम पाओगे खटखटाओ तो तुमारे ले खोला जाएगा क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है और जो ढूड़ता है वैपाता है और जो खटखटाता है उसके लिए खुला जाएगा तुम में से ऐसा कौन पिता है कि जब उसका पुत्तर रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे जब मशली मांगे तो मशली के बदल उसे साप दे या अंडा मांगे तो उसका पिता उसे बिशु दे जब तुम बुरे होकर अपने लड़के बालों को अच्छी वस्तु में देना जानते हो तो सुर्ग्या पिता अपने मांगने वालों को पोईतरात्मा क्यों ना देगा तो स्वर्गिया पिता अपने मांगने वालों को पोईतरात्मा क्यों ना देगा क्या लिखा है प्रवेश्व मसी ने कहा सो जब तुम बुरे हो कार अपने लड़के बालों को अच्छी वस्तों देना जानते हो तो स्वर्गिया पिता अपने मांगने वालों को अपने मांगने वालों को पोईतरात्मा क्यों ना देगा जब आप पिता परमेशर से पोईतरात्मा को मंगेंगे तो परमेशर आपको पोहित्रात्मा देंगे जब आप पोहित्रात्मा मांगेंगे प्राथना में कहेंगे कि हे पिता परमेशर मुझे पोहित्रात्मा चाहिए मुझे पोहित्रात्मा चाहिए तो परमेशर आपको पोहित्रात्मा को आप बीच में उन्ठेल देंगे अब दूसरी बात दूसरा तरिक्का प्रभू के दासों के हाथ रखने के दुआरा जब वो पुईतरात्मा के लिए प्राथना करते हैं जने के जब परमेश्र के दास लोग सिर्पर हाथ रखकार प्राथना करते हैं कि है पिता इन्हें पुईतरात्मा उड़ेल देजिए तो पुईतरात्मा उन्हें मिल जाता है हलेलुया प्रेर्टों के काम आठ दिहाए पंदरा, सोला और सत्तरा वचन में लिका है और उन्हें जाकर किनों ने? परमेश्र के दासों ने उन्हें जाकर उनके लिए प्राथना की के पुईतरात्मा पाएं, उन्हें जाकर प्राथना की, परमेश्र के दासों ने जाकर प्राथना की के वो लोग पुईतरात्मा पाएं, क्योंकि वे अब तक उनमें से किसी पर ना उत्रा था उन्होंने तो केवल प्रभी येश्यू में के नाम में बगतुस्मा लिया था तब उन्होंने उन पर हाथ रखे और उन्होंने पोहत्रात्मा पाया जहनले के परमेश्वर के दास लोग, पास्तर लोग जो आपके पास रहें, जब आप पर हाथ रखेंगे और प्राथान करेंगे खे परमेश्वर पिता पोहत्रात्मा इन पर उंडेल दीजिए तो आपको पोहत्रात्मा मिलेगा फिर जब प्रेरत्नों के काम उन्नी से ध्याये, उसका दो वचन और शे वचन जब हम लोग पढ़ते हैं लिखा है, उन्होंने उससे कहा, हमने तो पोहत्रात्मा की चर्चा भी नहीं सुनी जब पालुस ने उस पर हाथ रखे उस पर हाथ रखे तो पोहत्रात्मा उन पर उत्रा, जब परमेश्य के दास ने उन पर हाथ रखे, तो पोहत्रात्मा उन पर उत्रा, जब परमेश्य के दास ने उन पर हाथ रखे, तो पोहत्रात्मा उन पर उत्रा, और वे भिन भिन भाशा बोलने लगे, और भुश्यवानी करने लगे परमिश्य के लोगों दो मुखे कारणों में से एक मुखे कारण ये है मुखे तरीका है आप कैसे पुईतरात्मा को पा सकते हैं जब आप पिता से प्राथना के द्वारा मांगते हैं क्योंकि परवेश्यों ने कहा मांगने वालों को सुर्गया पिता पुईतरात्मा क्यों न देगा और दूसरा हम देखते हैं कि परमिश्च के दास लोग पुईतरात्मा पाई हुए परमिश्च के दास लोग जब हाथ रखा और प्राथनकी के पिता इन्हें पुहितरात्मा का विशे कीज़ गे तो वो पुहितरात्मा से भर गए मैं आपको बताता हूँ एक दिन क्या हुआ एदिन मैं किसी के घर पर गए हुए थे हम लोग और एक सोफे के उपर हम लोग बैठे थे एक कोने पर मैं बैठा था और एक ही सोफे पार हमारे एक पास्टर थे पास्टर मक्षन सिंग वो बैठे हुए थे तो हलाग मैं थोड़े समय के लिए वहाँ पर गया था और अभी हम गये थे और वो चाय वगएरा कुश देने लगे जब तो उसने मेरे से पूछा पास्टर ने कि कहता है कि आप लोग जब किसी के सिर्पर हाथ रखते हो वो लोग कोईतरात्मा से भर जाते हैं वो लोग अभी शेक से भर जाते हैं इतनी सामर से भर जाते हैं कई बार सामर से भर कर उने कंट्रॉल नहीं होता और कई बार पीछे की और गिर बे जाते हैं तो ये वर्दान मुझे भी चाहिए तो इसके लिए मैं क्या करूँ कैसे मुझे भी मिलेगा भी मैंने देखा पास्टर बेनी हिन को देखा और जब पास्टर बेनी हिन कई और पास्टर भी है वो उनके दौरा अभी शेक आ जाता है और उस समय के बाद आप में अभी शेक आएगा आप जिस पर हाथ रखेंगे वो लोग भी पहुतर आत्मा से भरने शुरू हो जाएंगे उन्हें ने कहा अभी ऐसे ही मतलब यहां बैठे बैठे ऐसे भी हो जहां कुछ अलग से मैंने कर नहीं अभी बैठो वहां बैठे थे हम लोग चाहे पी रहे थे तो उसी समय मैंने प्रभू परमेशर के नाम से उसके सिर्फ पर हाथ रखका प्राथना की एक आदा मिन्ट की डेड़ मिन्ट की प्राथना और उसके बाद उन्होंने मुझे बताया कि उस एथवार के दिन से प्राथना के बाद आया इतना बेशेक हुआ जिसके भी हाथ रखते थे सिर्फ पे वो प्रभू के वचन से बहर जाते थे सामर से बहर जाते थे तो एक तो आप जब पिता से मांगते हैं प्रभिशम सी कहते हैं मैंने कह रहा मुझे मालूम है कि ऐसा होता है मैंने भी प्रभू के वचन से सीखा प्रभिशम सी कहते हैं सुर्ग या पिता अपने मांगने वालों को पुईतरात्मा क्यों न देगा और दूसरी बात हम लोग सीखते हैं प्रेटों के काम में कि जब प्रमिश्च के दास लोगों ने हात रखा तो वो पुईतरात्मा से भर गए हलेलुया आज हम सब प्राथना करने वाले हैं आप लोगों के लिए आप लोगों के लिए हम लोग प्राथना करने वाले हैं आज सब के लिए हम लोग प्राथना करने वाले हैं कि आप पुहितरात्मा से भर जाएं आप प्रभु की सामर से भर जाएं आप पुहितरात्मा से भरें उसके वरदानों से भरें मैं आपको थोड़ा सा बताऊं कि प्रभु येश्युमसी ने परतिग्या की थी प्रभु येश्युमसी ने एक और सहायक देगा कि वे सरवदा तुमारे साथ रहे अर्थांत सत्यका आत्मा जिसे संसार ग्रह नहीं कर सकता क्योंकि वे ना उसे देखता है ना उसे जानता है तुम उसे जानते हो क्योंकि वे तुमारे साथ रहता है और वे तुम में होगा प्रभु ने ये वादा किया था प्रतिग्या थी और यहुना सोलां दे है साथ और आठ वचन में तो भी मैं तुम से सच कहता हूँ प्रवेश्वम सी कहते है कि मेरा जाना तुमारे लिए अच्छा है क्योंकि जिदि मैं ना जाओं तो वे सहायक तुमारे पास ना आएगा प्रतिग्या जिदि मैं जाओंगा तो उसे तुमारे पास भे दूँगा और वे आकर संसार को पाप और धार्मिक्ता और नयाय के विशे में नुरुतर करेगा प्रवेश्व का ये वादा है और फिर यहुना सोलांद है तीरह और चौदां बचन प्रतु जब वे अर्थां सत्य का आत्मा हैगा तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा क्योंकि वे अपनी और से ना कहेगा प्रतु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातें तुम्हें बताएगा वह मेरी महमा करेगा क्योंकि वह मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा तो ये जो थी प्रवु का वादा था प्रवु की प्रतग्या थी प्रवु की और सिर्फ यही नहीं यहुना बब्तिस्मा देने वाला भी कहता है मरकस एकद है और उसका आठ वच्छ में लिखा है मैंने तो तुम्हें पानी से बब्तिस्मा दिया है पर वह तुम्हें पोहितरात्मा से बब्तिस्मा देगा पोहितरात्मा से बब्तिस्मा देगा तो यह वादे हैं अपना आत्मा उंडेलूंगा तुमारे बेटे बेटियों बिशुवानी करेंगी और तुमारे पुर्निये सोपन देखेंगे और तुमारे जवान दर्शन देखेंगे तुमारे दास और तुमारी दासियों पर भी उन दिनों में अपना आत्मा उन्डे लूँगा हलेलुया तो ये प्राना नियम में भी और ने नियम में भी परमिश्य का वादा था परतिग्या थी कि मैं उन्डे लूँगा पोईतरा आत्मा को और परभी एश्यो मसी जब स्वर्ग उठाय जा रहे थे तो परभी श्यो मसी ने भी ये कहा था प्रेरतों के काम एक दहाई आठ वचन निका था जब पोईतरा आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामरत पाओगे जब पोईतरा आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामरत पाओगे प्रविश्व निकाह था और ये सब जो प्रतिग्याएं थी परमेशर की वो पूरी होती है आकर प्रेरतों के काम दो अध्याए एक से लेकर चार वचन तक जब हम लोग पड़ती है प्रतिग्याएं वहाँ पूरी होती है लिखा है जब पेंटिकुस्ट का दिन आया तो वे सब एक जगाए कठे थे पेंटिकुस्ट का मतलब पचासमा दिन और एकाएक अकास से बड़ी अंदी किसी संसनाट का शब्द हुआ और उससे सारा घर जहां में बैठे थे गूँज गया और उन्हें आग किसी जप में फट्टी हुई दिखाई दी और उन्हें से हर एक पर आठे रही और वेसा पोहतरा आत्मा से भर गए वेसा पोहतरा आत्मा से भर गए वेसा पोहतरा आत्मा से भर गए और जिस परकार आत्मा नोंने बोलने की सामर्दी वे अन्य अन्य बाशा बोलने लगे पुईत्रात्मा से भर गे और अन्य अन्य बाशा बोलने लगे तो परमेश्य के लोगों ये परमेश्य का वादा था जो परमेश्य और ने वहां पार अपने परतिग्या को वादे को पूरा किया वादे को पूरा किया है तो अब मैं थोड़ा से ये बताना चाहता हूँ कि पुछत्रा आत्मा के लाब क्या है पहले दो मुखे कारन है हम पुछत्रा आत्मा कैसे पा सकते है फिर पुछत्रा आत्मा की परतिग्या और परतिग्या का पूरा हुना और अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, पोहतरात्मा के लाब, पोहतरात्मा के लाब बताना, अगर मैं बताने लगूँ, तो कितने ही दिन लग जाएं, परमेशर के कितने लाब हैं, अगर हम लोग ये पूछें, परमेशर के कितने लाब हैं, तो ये बताना, किसा कितने लं पहला करंथियों 12 है आठ से लेकर 11 वजन तक पुर्ट रात्मा के नौ वर्दान वाह लिक्ट हुए है नौ वर्दान पहला बुद्धी की बाते ग्यान की बाते विशवाश चंगा करने का वर्दान सामर्ध के काम करने की शक्ति भुशेवानी का वर्दान आत्माव की पर्क अनेक परकार की बाशा और अनेक परकार की बाशा जंन के अन्येबाशा और किसी को बाशाओं का अर्थ और प्रभीशमने समएं कहा लाब क्या है? जब तुम पोहत्रात्मा पाओगे तो तुम सामरत पाओगे अब कई बार नौ वर्दानों में से एक वर्दान है अन्या बाशा बोलना अन्या बाशा क्या है? पहला कुरंथियों चौदान ध्याइए उसका दो वचन और चारवचन भी पढ़ेंगे क्योंकि जो अन्य बाशा में बातें करता है वे मनुश्यों से नहीं प्रंतु परमेश्वर से बातें करता है इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझ था क्योंकि वे भेद की बातें आत्मा में उकर बूलता है और चारवचन जो अन्य वाशा में बातें करता है वे अपनी ही उन्ती करता है और प्रंतु जो बुश्वानी करता है वे कलिस्या की उन्ती करता है पहुतरात्मा के लाब क्या है ये बहुत किठिन है मतलब आपको सब बातें बताना रूमियो आठ देहय और शबिस वचन करता है इसी रिती से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सैता करता है क्योंकि हम नहीं जानते कि परात्रा किस रिती से करना चाहिए परन्तु आप ही ऐसी आहें भर-भर कर जो ब्यान से बार है हमारे लिए विंटी करता है सो हमारी प्रात्रा में अगवाई करता है और यूना 14, 16, 17 जैसे हम परतिग्या में पढ़ चुके हैं कि वो सहाएक, कमफोर्टर, सहाएक मददगार, मददगार का मतलो हेलपर नहीं, कमफोर्टर मतलो, कमफोर्टर नहीं है मुझे ये दे दो, मुझे ये पकड़ाना मुझे ये करना, ये करना जैसे मिस्तिरी के साथ की हलपर लगा हूँ और सरवदा तमारे साथ रहे ऐसा बात लिए है वो एक कमफोर्टर है, मददगार है और वो प्रभू की बातों में से हमसे बात करेगा वो सत्य का मार्ग बताएगा जैसे युनासूला की तेरह चौदा में लिखा है और जक्रिया चार्द याशे और साथ में लिखा है ना तो बल्ट से और ना शक्ति से परंतों मेरे आत्मा के दुवारा होगा मुझे सनाओ के युवा का यही वचन है हे बड़े पहार तु क्या है यरूबा बेल के सामने तु मैदान हो जाएगा जहने के पोईतर आत्मा के कितने लाब है बहुत बटताना यह बात कठिन है पोईतर आत्मा के सब लाब ही लाब है पोईतर आत्मा परमेशर के क्या लाब है पोईतर आत्मा के वो ही लाब है जो परमेशर के लाब है इसलिए अगर आप पोईतर आत्मा को पाना चाहते है अगर आप पोईतर आत्मा की सामत को पाना चाहते है तो आप दो मुखे तरीके जो मैंने बताए हैं आप वो इस्तेमाल करें प्रभी ये शुमसी पर विश्वास करके ये जरूरी है अगर प्रभी शुमसी पर विश्वास नहीं है संसार पोहितरात्मा को नहीं पासकता साफ लिखा है प्रभु ये शुमसी पर विश्वाश करके पिता परमेशवर से आप पोहितरात्मा मांगे तो सुर्ग्या पिता तुम्हें पोहितरात्मा जुरूर देगा दूसरी बात जो आपके पास्थन हैं परमेशवर के दास लोग हैं वो आपके सिर्फ पर हाथ रखकर प्रात्मा करेंगे कि है पिता इन्हें पोहितरात्मा दे तो भी आप पोहितरात्मा की सामर्थ को पाएंगे तो अभी समय है हम लोग आपके लिए प्रात्मा करेंगे आप लोग पोहितरात्मा को पाएं आप लोगों के लिए हम लोग प्राथा करेंगे आप लोग पोहतरात्मा को पाएं पोहतरात्मा की सामर्थ को पाएं कोई कि जब तुम पोहतरात्मा पाऊगे तब तुम सामर्थ पाऊगे जब आप पोहतरात्मा पाऊगे तब तुम सामर्थ पाऊगे कोई भी शेतान की ताकत दुस्त आत्मा की ताकत तुमारे सामने खड़ नहीं सकेगी इसलिए अभी समय है कि आप पुछत आत्मा को पाईए प्रभू आपको आशिश दे